मैं सभी देश वास्यों से एक शमा मागता हूं और मेरी आत्मा कहती है कि आप मुझे जरूर शमा करेंगे क्योंकि कुछ ऐसे निर्णे लेने पड़े हैं जिसकी वज़ा से आपको कई तरह की कठेनाईया उठानी पड़ रही है खास करके मेरे गरीब भाई बहनों को देखता हैं तो जुरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधानमंत्री है हमें इस मुसीबत में डाल दिया उनसे भी में विशेश रुपजेक्शमा मागता हूं हो सकता है बहुत से लोग मुझसे नाराज भी होंगे कि ऐसे कैसे सब को घर में बन कर मैं आपकी दिक् दिशानी भी समझता हैं लेकिन भारत जैसे 130 करोड की अबादी वाले देश को करणा के खिलाब लड़ाई के लिए यह कदम उठाएज बिना कोई रास्ता नहीं था करना के खिलाब लड़ाई जीवन और मृत्य के बीच की लड़ाई है और इस लड़ाई में हमें जीतना है और इसी लिए ये कठोर कदम उठाने बहुत आवशक थे किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लिए लेकिन दुनिया के हालाद देखने के बार लगता है कि यही एक रास्ता बचवा है आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है न फिर एक बार आपको जो भी असु पर यहां कहा गया है एवम एव विकारह अपीतरुणह साध्यते सुखम यानि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुवात में ही निपटना चाहिए बाद में रोग असाध्य हो जाते हैं तब इलाज भी मुश्किल हो जाता है और आज पुरा हिंदुस्तान हर हिंदुस्ता यानि यही कर रहा है भायों बहनों माताओं बुजुर्गों कोरणा वाइरस ने दुनिया को कैद कर दिया है यह ज्यान विज्यान गरीब संपन कमजोर ताकतवर हर किसी को चुनोती दे रहा है यह ना तो राश की सिमाओं में बंदा है नहीं यह कोई छेत्र देखता है और नहीं कोई मौसम यह वाइरस इंसान को मारने पर उसे समाप्त करने की जीद उठा कर बैठा है और इसलिए सभी लोगों को पूरी मानव जाती को इस वाइरस के खत्म करने के लिए एक जुट होकर संकल्प लेना ही होगा कुछ लोगों को लगता है कि वो लॉक्डाउन का पालन कर रहे हैं तो ऐसा करके वो मानुう जैसे दूसरों के मदद कर रहे हैं अरे भाई ये ब्रह्म पालना सही नहीं है, ये लोकडाउन आपके खुद के बचने के लिए है, आपको अपने को बचाना है, अपने परिवार को बचाना है, अभी आपको आने वाले कई दिनों तक इसी तरह धहर्य दिखाना ही है, लक्षमन डेखा का पालन करना ही है साथियों मैं ये भी जानता हूँ कि कोई कानुन नहीं तोड़ना चाहता नियम नहीं तोड़ना चाहता लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं क्योंकि अब भी वो स्थीती की गंभीर्चा को नहीं समझ रहे ऐसे लोगों को यही कहूंगा कि लॉकडाउन का नियम तोड़ेंगे तो कुरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा दुनिया भर में बहुत से लोगों को कुछ इसी तरह की खुश फ़हमी थी आज ये सब पच्ता रहे हैं साथियों हमारे यहां कहा गया है आरोग्यम परंभाग्यम स्वास्थम सरवार्त साधनम यानि आरोग्य ही सबसे बड़ा भाग्य है दुनिया में सभी सुख का साधन स्वास्थ ही है ऐसे में नियम तोड़ने वाले अपने जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं चाहत्यों इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं जो गरों में नहीं गरों के बाहर रहकर कोरोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं जो हमारे फ्रंट लाइन सोर्जर्स हैं खास करके हमारी नर्सिस बेहने हैं नर्सिस का काम करने वाले भाई हैं डॉक्टर हैं परड़ा मेडिकल स्टाफ हैं ऐसे साथी जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं आज हमें उनसे प्रेणा ले जी हैं जो तमाम कदम भारत वाश्यों ने उठाए हैं जो प्रयास अभी हम कर रहे हैं वही भारत को कोरोना महामारी पर जित दिलाएंगे एक-एक भारतिय का संयम और संकल भी हमें मुश्किल स्टिती से भार निकालेगा झालेड़ झालेगा